तो चलिए आज बात करते हैं डाइवर्जेंस के बारे में। जैसे ही हम डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स के बारे में बात करते हैं और अलग-अलग ऐसे फंक्शंस के बारे में बात करते हैं कि जिसका डेरिवेशन अलग-अलग डायरेक्शंस के अकॉर्डेंस में चेंज हो जाता है, तो उन सभी प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करने के लिए हमें कुछ अलग-अलग वेक्टर्स का यूज़ करना पड़ता है। क्योंकि वेक्टर्स क्या है? वेक्टर एक डायरेक्शनल क्वांटिटी है, क्योंकि वेक्टर एक ऐसी टर्म है जिसे रिप्रेजेंट करने के लिए आपको मैग्नीट्यूड तो चाहिए ही चाहिए, लेकिन मैग्नीट्यूड के साथ-साथ आपको उसकी डायरेक्शन को भी क्या करना पड़ता है, रिप्रेजेंट करना पड़ता है। तो ये जो डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स होते हैं वो क्या होते हैं? डायरेक्शनल डेरिवेटिव में आप अगर अलग-अलग डायरेक्शन में उसी क्वांटिटी का डेरिवेशन लेने की कोशिश करते हैं तो वो डेरिवेशन क्या आता है, वो डेरिवेशन चेंज आता है। मतलब कि उसका ये जो रेट ऑफ चेंज है, क्योंकि डेरिवेटिव क्या होता है, डेरिवेटिव होता है रेट ऑफ चेंज, मतलब कि उसका चेंज जो आता है, रेट आता है, मतलब कि ये जो अलग-अलग पॉइंट्स के लिए, अलग-अलग कोऑर्डिनेट्स के लिए या फिर अलग-अलग वैल्यूज़ के लिए जो उसका चेंज आता है रेट में, वो क्या होता है, अलग-अलग होता है। और वो अलग-अलग किस फॉर्मेट में होता है, डायरेक्शन के फॉर्मेट में होता है। तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं डायरेक्शनल डेरिवेटिव। तो जैसे ही हम डायरेक्शनल डेरिवेटिव्स के बारे में बात करते हैं या फिर कुछ ऐसे फंक्शंस के बारे में बात करते हैं जो फंक्शंस टोटली डायरेक्शंस के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, तो उसका ये जो डेरिवेशन बन के आता है वो derivation according to the direction या फिर with respect to the different different direction अलग-अलग आता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, डायरेक्शनल डेरिवेटिव। तो ये जो सभी डायरेक्शनल डेरिवेटिव है वो किस तरह से फाइंड आउट हो सकते हैं, तो उसे फाइंड आउट करने के लिए आपको डाइवर्जेंस का यूज करना पड़ता है। तो ये जो डाइवर्जेंस है, ग्रेडियंट है या फिर कर्ल है, ये सभी क्या प्रॉपर्टी है, ये सभी प्रॉपर्टीज वेक्टर्स के साथ में होने वाले ऑपरेशन से, क्योंकि यहाँ पे आप जो ऑपरेटर यूज करते हैं वो ऑपरेटर एक जियोमेट्री का ऑपरेटर होता है, क्योंकि आप यहाँ पे del by del x, del by del y और डेल बाय डेल जेड का यूज करते हैं। मतलब कि डेल बाय डेल एक्स से मतलब क्या होता है, डेल मतलब कि पार्शियल डेरिवेटिव। तो ये जो पार्शियल डेरिवेटिव का ऑपरेटर है वो ऑपरेटर एक्स, वाई और जेड तीनों एक्सिस को बिलोंग करता है, साथ में उनके यूनिट वेक्टर्स के कैरेट भी आते हैं, आई कैरेट, जे कैरेट और के कैरेट।
तो इन सभी को यूज करके हमने क्या बनाया है, हमने एक ऑपरेटर बनाया है, जो ऑपरेटर अलग-अलग वेक्टर और स्केलर फंक्शंस के ऊपर यूज होता है और उसके कारण हमें एक रिजल्टेंट आंसर मिल के आता है। तो वो जो आंसर होता है वो आंसर या तो वेक्टर हो सकता है या तो एक स्केलर हो सकता है। तो ये जो सभी प्रॉपर्टीज है उन सभी प्रॉपर्टीज को समझने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें इस वेक्टर ऑपरेटर डेल और आपके दिए गए फंक्शन, मतलब कि वो स्केलर भी हो सकता है या फिर वेक्टर भी हो सकता है, तो उसका हमें क्या करना होता है, उसका हमें बिहेवियर लेना होता है, ऑपरेशन लेना होता है। तो वो ऑपरेशन क्या हो सकता है, वो ऑपरेशन या तो डॉट हो सकता है या फिर क्या हो सकता है, क्रॉस हो सकता है। तो ये जो सभी ऑपरेशंस होते हैं उन सभी ऑपरेशंस के कारण हमें तीन अलग-अलग क्वांटिटीज मिलती है। एक होता है डाइवर्जेंस, एक होता है ग्रेडियंट और तीसरा होता है कर्ल। तो यहाँ पे हमें बात करनी है डाइवर्जेंस के बारे में। तो मैं आपको जियोमेट्रिकल एग्जांपल्स लेके आपको ये रिप्रेजेंट करने की कोशिश करूँगा कि ये जो डाइवर्जेंस है वो डाइवर्जेंस असल में होता क्या है। अगर आप ये बोलते हैं कि किसी भी वेक्टर फंक्शंस का आपको डाइवर्जेंस मिलता है या फिर आपने डाइवर्जेंस निकालने की कोशिश की है, तो ये डाइवर्जेंस असल में होता क्या है, उसका मतलब क्या है, आपको इस मतलब को मैथमेटिकली भी समझना है और इस मतलब को आपको जियोमेट्रिकली भी समझना है। क्योंकि जैसे ही आप इन सभी टर्म्स को मैथमेटिकली समझने के साथ-साथ अगर आप इसे जियोमेट्री में देखने की कोशिश करते हैं तो वो आपको समझने में उतनी ही आसान साबित होती है। तो अभी हम यहाँ पे देखते हैं इसके जियोमेट्रिकल एग्जाम्पल्स को। डाइवर्ज्ड वेक्टर फील्ड, मतलब कि हमें यहाँ पे ये देखना है कि ये जो आपको एक जियोमेट्री दिख रही है, ये जो आपका एक ग्राफ है, ये ग्राफ एक डाइवर्ज वेक्टर फील्ड को क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हमें ये देखना है कि ये जो पूरी की पूरी फिगर है, इस फिगर में हमें रिप्रेजेंट क्या दिया गया है। देखिए यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से अलग-अलग वेक्टर्स मिल रहे हैं। तो ये जो वेक्टर्स है, इस वेक्टर्स के पास क्या होगा, वेक्टर्स के पास उसकी डायरेक्शन होगी और साथ-साथ में उसका क्या होगा, मैग्नीट्यूड होगा। तो जैसे ही आप इस पूरी की पूरी फिगर को देखने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे क्या है, ये जो सभी एरोज है वो एरोज का जो मैग्नीट्यूड है, मतलब कि ये जो उसकी लेंथ है वो लेंथ कितनी है, वो लेंथ वन यूनिट है। क्योंकि यहाँ पे ये जो सभी एरोज है उन सभी एरोज की ये जो लेंथ है वो लेंथ पूरे के पूरे एक बॉक्स की लेंथ के इक्वल्स में है। मतलब कि ये जो उसकी लेंथ है वो लेंथ कितनी हुई, वो लेंथ हुई वन यूनिट।
तो ये जो वन यूनिट की लेंथ है, वो लेंथ तो सभी वेक्टर्स के लिए, सभी एरोज के लिए कितनी है? सेम है। लेकिन जो दूसरी बात है, वो दूसरी बात क्या होती है? वो दूसरी बात होती है उसकी डायरेक्शन। तो डायरेक्शन क्या है? ये सभी एरोज की डायरेक्शन सिर्फ और सिर्फ एक ही डायरेक्शन में है। कौन सी डायरेक्शन में है? उनकी डायरेक्शन ये यहाँ से नेगेटिव एक्स से स्टार्ट होकर कौन सी डायरेक्शन में जाती है? वो जाती है पॉजिटिव एक्स की डायरेक्शन में। मतलब कि ये जो सभी एरोज है वो सभी एरोज पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में है। तो मतलब ये हुआ कि ये जो सभी एरोज है उन एरोज का मैग्नीट्यूड वन यूनिट है। दूसरी बात कि ये उनकी जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन सभी के लिए नेगेटिव एक्स से स्टार्ट होकर पॉजिटिव एक्स की डायरेक्शन में है। तो ये दो जो प्रॉपर्टीज है वो दो प्रॉपर्टीज इस पूरे के पूरे फील्ड के लिए क्या होती है? पूरे के पूरे फील्ड के लिए यूनिफॉर्म है। मतलब कि सभी के लिए क्या है? सेम है। और ये जो दूसरी प्रॉपर्टी हमें जानने के लिए इंपॉर्टेंट है वो क्या है? वो ये है कि ये जो सभी एरोज है वो सभी एरोज एक्स एक्सिस के लिए क्या है? हंड्रेड परसेंटेज हॉरिजॉन्टल है। मतलब कहने का ये है कि अगर आप इस एरो के बारे में बात करते हैं तो ये एरो हमारे इस एक्स एक्सिस के कंपैरिजन में क्या है? हॉरिजॉन्टल है। अगर आप इस एरो की बात करते हैं तो ये एरो भी एक्स एक्सिस के अकॉर्डेंस में क्या है? हॉरिजॉन्टल है। तो जैसे कि इन दो एरोज के बारे में बात की तो सभी एरोज के लिए यही प्रॉपर्टी क्या होती है? फॉलो होती है। मतलब कि सभी एरोज हमारी इस एक्स एक्सिस को क्या है? हंड्रेड परसेंटेज हॉरिजॉन्टल है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे तीन अलग-अलग प्रॉपर्टीज है। एक प्रॉपर्टी है उसकी डायरेक्शन के लिए कि इन सभी एरोज की ये जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन हंड्रेड परसेंटेज यूनिफॉर्म है, एक ही डायरेक्शन में है। नेगेटिव एक्स से स्टार्ट करके पॉजिटिव एक्स तक क्या होती है? फॉलो होती है। दूसरी प्रॉपर्टी है इसके मैग्नीट्यूड के बारे में, तो ये जो उसका मैग्नीट्यूड है वो मैग्नीट्यूड वन यूनिट है। मतलब कि सभी एरोस की ये जो लेंथ है वो लेंथ इस वन बॉक्स की क्या है? इक्वल्स में है। तो ये हो गई दो प्रॉपर्टीज की बात। और तीसरी प्रॉपर्टी क्या है? तीसरी प्रॉपर्टी ये है कि ये जो सभी एरोज है वो सभी एरोज एक्स एक्सिस के कंपैरिजन में क्या है? हॉरिजॉन्टल है। तो ये जो तीसरी प्रॉपर्टी है कि ये सभी एरोज एक्स एक्सिस के कंपैरिजन में हॉरिजॉन्टल है, वो हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर कोई भी वेक्टर या फिर कोई भी एरो अगर एक्स एक्सिस को हॉरिजॉन्टल होता है तो उसका मीनिंग ये होता है कि उनके लिए अगर कोई भी वेरिएबल टर्म है तो वो सिर्फ क्या होगी, एक्स एक्सिस के कंपैरिजन में ही होगी, क्योंकि उसका जो वाई कोऑर्डिनेट होगा वो वाई कोऑर्डिनेट क्या आएगा, जीरो आएगा, क्योंकि वाई कोऑर्डिनेट वहां पे वेरिएबल नहीं है। वहां पे अगर कोई भी कोऑर्डिनेट वेरिएबल है तो वो सिर्फ कौन हो सकता है, वो सिर्फ और सिर्फ एक्स एक्सिस ही हो सकती है। तो यहाँ पे क्या हो सकता है कि अगर इस पूरे के पूरे वेक्टर फील्ड के लिए अगर हम उसका इक्वेशन फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं तो वो इक्वेशन क्या बन के आ सकता है, वो इक्वेशन बन के आ सकता है ये, मतलब कि ये जो आपका फंक्शन है, फंक्शन एफ ऑफ एक्स और वाई, क्योंकि यहाँ पे प्लेन में एक्स और वाई दोनों प्रॉपर्टी क्या होती है, वेरी होती है। तो ये उसका फंक्शन बन के आता है, वो फंक्शन क्या है, f of x comma y is equals to one time i caret. मतलब कि यहाँ पे ये जो कोई भी वेक्टर्स ड्रॉ होने वाले हैं वो सभी वेक्टर्स किस तरह से ड्रॉ होंगे, तो उन सभी वेक्टर्स को ड्रॉ करने के लिए उसका मैग्नीट्यूड चाहिए होगा वन यूनिट, और उसकी ये जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन क्या रहेगी, horizontal with respect to the x axis. मतलब कि ये उसका आई कैरेट जो है वो आई कैरेट किसे रिप्रेजेंट करता है, वो रिप्रेजेंट करता है आपकी एक्स एक्सिस को। और ये जो वेक्टर बनेगा वो वेक्टर हमने देखा कि उसका मैग्नीट्यूड वन यूनिट होगा और उसकी जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में होगी, लेकिन वो प्लस है या फिर माइनस, ये किसके ऊपर डिपेंडेंट है, ये डिपेंडेंट है इस पूरी की पूरी टर्म्स के प्रीफिक्स के ऊपर। तो इसका प्रीफिक्स क्या है, इसका प्रीफिक्स तो हमने हर बार देखा है कि अगर कोई भी मैथमेटिकल साइन आपके टर्म्स के आगे नहीं लिख के दे रखी है तो वो मैथमेटिकल साइन क्या होगी, वो मैथमेटिकल साइन ऑलवेज क्या होगी, पॉजिटिव ही होगी। तो मतलब ये बन के आता है कि ये जो पूरा का पूरा वेक्टर बनने वाला है वो वेक्टर आएगा पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, क्योंकि यहाँ पे उसका मैग्नीट्यूड बनेगा वन यूनिट और वन यूनिट मैग्नीट्यूड के साथ साथ ये जो उसके एक्स एक्सिस की डायरेक्शन है वो कौन सी होगी, पॉजिटिव होगी। तो जैसे कि हमने यहाँ पे इसका फंक्शन लिखने की कोशिश की तो ये फंक्शन क्या बन के आया, ये फंक्शन बन के आया f of x is equals to one time i caret. तो हमें ये देखना है कि ये जो आपका फंक्शन है वो फंक्शन क्या इस पूरे के पूरे वेक्टर फील्ड को इस तरह से नॉमिनेट कर पाता है। ओके, देखते हैं कि अगर वन टाइम आई कैरेट है तो उसका मतलब ये हुआ कि उसका मैग्नीट्यूड कोई भी सिचुएशन में, कोई भी पोजीशन में क्या होना चाहिए, वन यूनिट होना चाहिए। तो जैसे कि हम पूरे के पूरे वेक्टर फील्ड में यहाँ पे देख सकते हैं कि आप इस एरो को लीजिए, इसे लीजिए, इसे लीजिए या फिर इसको लीजिए, तो ये जो सभी एरोज है वो सभी एरोज क्या है, वो सभी एरोज वन यूनिट की लेंथ में आते हैं। दूसरी बात कि जैसे हमने की थी कि ये सभी वेक्टर्स नेगेटिव एक्स से स्टार्ट करके पॉजिटिव एक्स की डायरेक्शन में क्या किए गए हैं, ड्रॉ किए गए हैं। मतलब कि उसकी डायरेक्शन क्या है, पॉजिटिव एक्स की डायरेक्शन में है। और ये सभी वेक्टर्स क्या है, वाई एक्सिस को एग्जैक्टली इस तरह से परपेंडिकुलर कट करते हैं। मतलब कि y को परपेंडिकुलर है तो इसका मीनिंग ये हुआ कि अगर आप y की कोई भी वैल्यू रखते हैं इस इक्वेशन में तो उस सभी वैल्यूज का यहाँ पे कोई भी मतलब नहीं निकलता है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो ये जो y की पूरी वैल्यू होगी इस पूरी पूरी लाइन के लिए वो क्या होगी, ये वन टू थ्री, तो ये क्या आएगी, फोर आएगी। लेकिन इस पूरी की पूरी फोर यूनिट के लिए ये सभी वेक्टर्स क्या है, जो के तो ही है, मतलब कि यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं आता है। जैसे हम इस फोर यूनिट के लिए बात करते हैं उसी तरह से हम इस वन यूनिट के लिए भी बात कर सकते हैं, हम यहाँ पे माइनस टू के लिए भी बात कर सकते हैं, हम यहाँ पे प्लस थ्री के लिए भी बात कर सकते हैं। तो मतलब कि इस पूरे के पूरे फंक्शन में आपको y की ये जो वेरिएबिलिटी है वो y की वेरिएबिलिटी कोई भी मायने नहीं रखती है, जिसके कारण हमारे पूरे फंक्शन में अगर कोई भी टर्म वेरिएबल है तो वो क्या है, वो सिर्फ और सिर्फ वन टाइम आई कैरेट, मतलब कि ये पूरा का पूरा वेक्टर बाउंडेड है, उसमें कोई चेंज नहीं आता है। तो हमें अब ये देखना है कि ये फील्ड डाइवर्स कैसे है। हमने बात क्या की थी, हमने ये बात की थी कि हमें ये समझना है कि डाइवर्जेंस क्या है। तो डाइवर्जेंस तभी हमें मिल सकता है अगर आपका कोई वेक्टर फील्ड, वेक्टर फील्ड से मेरा मतलब क्या है, जैसे हम किसी फील्ड के बारे में बात करते हैं तो फील्ड क्या होता है, फील्ड एक डिसाइड किया गया एरिया होता है कि जिस एरिया का एक फंक्शन होता है कि जिसे हमें रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो वो फंक्शन अगर डायरेक्शन के डिपेंडेंस में चेंज होता है, मतलब कि ये जो आपका एरिया है या फिर ये आपका जो फील्ड है वो फील्ड अगर डायरेक्शन की कंपैरिजन में चेंज होता रहता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, वेक्टर फील्ड बोलते हैं। क्योंकि उसे रिप्रेजेंट करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, वेक्टर्स को ड्रॉ करना पड़ता है। तो जैसे ही आप वेक्टर्स को ड्रॉ करते हैं तो उन वेक्टर्स के कलेक्शन के कारण आपको क्या मिलता है, एक पूरा का पूरा फील्ड मिलता है। तो यहाँ पे ये जो सभी सिंगल सिंगल वेक्टर्स है उन सिंगल सिंगल वेक्टर्स की वजह से हमें क्या मिला है, ये पूरा का पूरा फील्ड मिला है। तो इन सिंगल सिंगल वेक्टर्स की वजह से हमें इस फील्ड मिला है, तो इस फील्ड को हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं वेक्टर फील्ड। तो ये जो आपका वेक्टर फील्ड है, ये वेक्टर फील्ड एक पूरी अलग अलग डायरेक्शन में क्या होता है, डाइवर्ज होता है। तो डाइवर्ज होने का मीनिंग क्या होता है? डाइवर्ज होने का मीनिंग ये होता है कि ये एक पॉइंट से स्टार्ट होता है, मतलब कि ये पॉइंट उसका ओरिजिन हो सकता है और उस ओरिजिन के बाद वो क्या होता है, अलग-अलग डायरेक्शन में प्रोपेगेट होके मूव होता है, एक्सपांड होता है। तो इस ओरिजिन से स्टार्ट करके थ्रू आउट द एरिया, मतलब कि इस पूरे के पूरे एरिया की कंपैरिजन में ये जो इसका एक्सपांशन है, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं इस प्रॉपर्टी का डाइवर्जेंस। तो ये जो डाइवर्जेंस है वो हमें यहाँ पे समझना है। तो अगर किसी प्रॉपर्टी का डाइवर्जेंस होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं कि यहाँ पे ये फील्ड डाइवर्ज हुआ है। तो डाइवर्ज होने का मतलब सिंपल टर्म्स में ये होता है कि कोई भी वेक्टर एक ओरिजिन से निकल के अलग-अलग डायरेक्शन में अगर वो प्रोपेगेट करके एक्सपांड होता है तो उसे हम क्या बोल सकते हैं कि वो वेक्टर डाइवर्ज हुआ है। तो यहाँ पे ये जो सभी वेक्टर्स है वो क्या हुए हैं, डाइवर्ज हुए हैं। तो ये डाइवर्जेंस पॉजिटिव भी हो सकता है, ये डाइवर्जेंस नेगेटिव भी हो सकता है और ये डाइवर्जेंस जीरो भी हो सकता है। मतलब कि ये आपका फील्ड डाइवर्जेंस की प्रॉपर्टी में तीन प्रॉपर्टीज देता है, आइदर पॉजिटिव और नेगेटिव या फिर जीरो। मतलब कि आपका ये जो डाइवर्जेंस फील्ड हो सकता है वो फील्ड या तो पॉजिटिव हो सकता है या तो नेगेटिव हो सकता है या क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है। तो हमें अब ये देखना है कि ये आपका फील्ड पॉजिटिव है, नेगेटिव है या फिर जीरो है, वो किस तरह से डिटरमाइन किया जा सकता है। तो हमें अब ये देखना है कि हमारा ये जो फील्ड है कि जिसके बारे में हमने एनालिसिस किया है कि ये कौन सी डायरेक्शन में है, इसका मैग्नीट्यूड क्या है, ये जो उसका वेक्टर है वो वेक्टर का इक्वेशन क्या बन सकता है, ये बात हमने यहाँ पे देखी। लेकिन अभी हमें ये देखना है कि ये जो हमारा वेक्टर फील्ड है उसका डाइवर्जेंस किस तरह से चेकआउट किया जा सकता है। तो डाइवर्जेंस को समझने के लिए आपको एक बात अच्छी तरह से दिमाग में याद रखनी है कि ये जो डाइवर्जेंस होता है वो डायरेक्ट डाइवर्जेंस कोई एरिया की प्रॉपर्टी नहीं है, वो एक स्पेसिफिक पॉइंट की प्रॉपर्टी है। मतलब कि अगर आपको ये बोला जाता है कि आपको इस फील्ड का डाइवर्जेंस चेकआउट करना है तो वो डाइवर्जेंस आपके इस पूरे के पूरे फील्ड में थ्रू आउट की प्रॉपर्टी नहीं है। वो क्या है, वो आपके पूरे के पूरे फील्ड के अंदर एक स्पेसिफिक पॉइंट के अकॉर्डेंस की प्रॉपर्टी है। मतलब कहने का ये है कि अगर इस पूरे के पूरे फील्ड में मैं आपको ये क्वेश्चन करता हूं कि एग्जैक्टली इस पॉइंट के पास, मतलब कि यहाँ पे आपका ये जो फील्ड है वो कितना डाइवर्ज हुआ है वो आपको मुझे बताना है। तो अब ये बन गया आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन कि इस पूरे थ्रू आउट फील्ड में एग्जैक्टली इस पॉइंट के पास आपका ये जो फील्ड है वो कितना डाइवर्ज होता है वो आपको मुझे बताना है। तो ये हो गया एग्जैक्ट क्वेश्चन कि इस पूरे फील्ड में एग्जैक्ट इसी पॉइंट के पास आपका फील्ड कितना डाइवर्ज होता है। तो यही क्वेश्चन अगर मैं इस पॉइंट के बारे में पूछता हूँ कि इस पूरे के पूरे फील्ड में यहाँ पे इस पॉइंट के पास आपका फील्ड कितना डाइवर्ज होता है वो आपको बताना है, तो वो आप मुझे यहाँ पे चेकआउट करके या फिर इस पूरे के पूरे फील्ड को एनालिसिस करके मुझे आप बताएंगे तो वो क्या बन के आएगा, वो बन के आएगा इस पूरे के पूरे फील्ड का डाइवर्जेंस का आंसर। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये फील्ड तो वही था कॉमन, लेकिन फिर भी इसमें इन दो अलग-अलग पॉइंट्स की कंपैरिजन में इसका ये जो डाइवर्जेंस है वो या तो सेम भी हो सकता है या तो डिफरेंट भी हो सकता है। तो अगर वो डिफरेंट हो सकता है तो कहने का मतलब ये साबित हुआ कि ये जो डाइवर्जेंस है वो थ्रू आउट एरिया की प्रॉपर्टी नहीं है, वो किसकी प्रॉपर्टी है, वो एग्जैक्टली एक स्पेसिफिक सिंगल पॉइंट की, टू द पॉइंट की प्रॉपर्टी है। तो अगर आपको कोई भी ये क्वेश्चन करता है कि इस फील्ड का डाइवर्जेंस क्या है, तो आपको उसे सामने क्वेश्चन करना चाहिए कि आप इस फील्ड में कौन से पॉइंट के पास इसका डाइवर्जेंस निकालना चाहते हैं, तो मैं आपको वो बता सकता हूं कि वो पॉइंट के पास इसका डाइवर्जेंस क्या हो सकता है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि ये जो सभी एरोज है वो सभी एरोज कैसे है, यूनिफॉर्म है, क्योंकि इनका ये जो मैग्नीट्यूड है वो मैग्नीट्यूड कैसा है, through out this whole area वो कौन सा है, कांस्टेंट है, वो यहाँ पे चेंज नहीं होता है, उसका मैग्नीट्यूड वन यूनिट ही रहता है इस पूरे के पूरे फील्ड में। तो मतलब ये होगा कि इसका अगर आप डाइवर्जेंस चेकिंग करेंगे, मतलब कि इसका आप डाइवर्जेंस फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे, तो वो डाइवर्जेंस बहुत ही ज़्यादा ऐसे चांसेस है कि वो कॉमन बन के आए, मतलब कि कांस्टेंट बन के आए थ्रू आउट एनी पॉइंट। कोई भी पॉइंट के पास अगर आप इसका डाइवर्जेंस फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा ऐसे चांसेस है कि इस सभी वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड इक्वल होने के कारण उसका ये जो डाइवर्जेंस है वो डाइवर्जेंस आपको इक्वल मिले। लेकिन मुझे आपको ये समझाना है कि डाइवर्जेंस पॉजिटिव है, नेगेटिव है या फिर ज़ीरो है, वो किस तरह से चेकआउट किया जा सकता है। तो मैंने आपको ये बताया कि डाइवर्जेंस एक स्पेसिफिक पॉइंट की प्रॉपर्टी है, वो पूरे के पूरे फील्ड की प्रॉपर्टी नहीं है। अगर आप ये बोल सकते हैं कि हमें इस एरिया का डाइवर्जेंस चाहिए, तो वो गलत साबित होगा, क्योंकि डाइवर्जेंस एक स्पेसिफिक पॉइंट का होता है। अगर आप इस एक स्पेसिफिक कोऑर्डिनेट देते हैं तो उस कोऑर्डिनेट के पास को आपको क्या मिल सकता है, आपको उस कोऑर्डिनेट के अकॉर्डेंस में एक स्पेसिफिक डाइवर्जेंस मिल सकता है कि उस कोऑर्डिनेट के पास आपका ये फील्ड है, वो फील्ड कितना डाइवर्ज हुआ है। तो मैं यहाँ पे आपको एक पॉइंट समझाता हूँ कि अगर किसी भी वेक्टर फील्ड का आपको डाइवर्जेंस समझना हो कि ये पॉजिटिव है, नेगेटिव है या फिर जीरो है, तो वो किस तरह से समझा जा सकता है। तो यहाँ पे आप कंसीडर कीजिए कि ये आपने एक इतना सरफेस कंसीडर किया है, तो इस सरफेस में क्या है, आपके पास इस सरफेस में चार वेक्टर्स है जो कि इस पूरी की पूरी सरफेस को क्या करते हैं, कवर करते हैं। मतलब कि ये जो मैंने आपको सर्कल ड्रॉ करके दिया है, उस सर्कल में चार वेक्टर्स क्या होते हैं, कंसीडर होते हैं। तो इन चार वेक्टर्स की डायरेक्शन क्या है, इस साइड से लेकर यहां तक, मतलब कि कुछ इस तरह से वेक्टर्स ड्रॉ हुआ है। तो ये जो वेक्टर है वो वेक्टर्स किस तरह से इस डायरेक्शन से स्टार्ट होते हैं और इस डायरेक्शन में क्या होते हैं, मूव होते हैं। तो मतलब ये हुआ कि ये जो दो वेक्टर्स है वो दो वेक्टर इस पूरे के पूरे हमारे सर्कल में क्या होते हैं, एंटर होते हैं। और ये जो दो वेक्टर है वो दो वेक्टर ये हमारे इस पूरे के पूरे एरिया में से क्या होते हैं, बाहर निकलते हैं। तो हमें ये देखना है कि ये जो हमारा बाउंड किया गया एरिया है, इस बाउंड किए गए एरिया में जो दो वेक्टर्स यहाँ पे एंटर होते हैं उन दोनों वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड क्या है, वो मैग्नीट्यूड है वन यूनिट। ओके, तो वन यूनिट के दो जो वेक्टर्स है वो वेक्टर आपके इस डिसाइड किए गए फील्ड में क्या होते हैं, एंटर होते हैं। साथ में ऐसे ही दो वेक्टर, मतलब कि ये दो वेक्टर क्या होते हैं, उसी वन यूनिट की लेंथ के साथ साथ यहां से क्या हो जाते हैं, आउट हो जाते हैं, मतलब कि बाहर निकलते हैं। तो कहने का मतलब क्या हुआ, कहने का मतलब ये हुआ कि जितना अमाउंट, मतलब कि कंसीडर कीजिए कि ये कोई एक रिवर है और इस रिवर का ये क्या है, एक फ्लो है, मतलब कि एक रिवर है जो कि यहाँ के इस ओरिजिन से स्टार्ट होके इस डायरेक्शन में क्या करती है, प्रोपेगेट करती है। तो ये जो रिवर है वो रिवर हंड्रेड परसेंटेज क्या है, यूनिफॉर्म फ्लो में है। तो इसके कारण क्या हुआ, जैसे कि आपने यहाँ पे एक एरिया कंसीडर किया, एक पॉइंट कंसीडर किया इस पॉइंट का डाइवर्जेंस चेकआउट करने के लिए, तो आपको यहाँ पे क्या मिला, जितना फ्लो, मतलब कि ये जो दो वेक्टर्स है ये इस रिवर का फ्लो रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जो फ्लो है वो फ्लो जितने अमाउंट में इस एरिया के अंदर क्या होता है, एंटर होता है, उतने ही अमाउंट में क्या हो जाता है, वो उतने ही अमाउंट में इस एरिया से क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है। मतलब कि इस पॉइंट में, मतलब कि इस एरिया में कोई भी एसेस फ्लो, कोई भी एक्स्ट्रा फ्लो यहाँ पे ना ही तो रिस्टोर होता है और ना ही यहाँ से एक्स्ट्रा बाहर निकलता है।
क्योंकि वन मैग्नीट्यूड का या फिर वन यूनिट की लेंथ का ये जो दो वेक्टर्स है वो वेक्टर क्या करते हैं, एंटर करते हैं और वही दो वेक्टर यहाँ से क्या हो जाते हैं, बाहर निकल जाते हैं। तो यहाँ पे कोई भी फील्ड डाइवर्ज नहीं होता है। मतलब क्या हुआ कि जितना एंटर हुआ उतना ही एग्जिट हो गया। तो अगर एंट्रेंस और एग्जिट ये दोनों अगर इक्वल है आपके फील्ड के अंदर कोई भी पॉइंट के पास, इस तरह से अगर आप कोई एरिया चेक करते हैं तो इस तरह से अगर आपको कोई भी एंट्रेंस और एग्जिट सेम मिलता है, सेम अमाउंट में मिलता है, तो इसे आप क्या बोलेंगे, इसे आप बोलेंगे जीरो डाइवर्जेंस। मतलब कि यहाँ पे आपका ये जो फील्ड है वो फील्ड कोई भी प्रॉपर्टी में डाइवर्ज नहीं होता है, क्योंकि जितना एंटर होता है उतना ही एग्जिट हो जाता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको ये बताया कि यहाँ पे ये दो वेक्टर्स एंटर करते हैं और ये दो वेक्टर्स क्या कर जाते हैं, एग्जिट कर जाते हैं। तो जैसे इस एरिया के केस में होता है वही क्या होगा, यहाँ पे भी होगा। चेक कीजिए कि यहाँ पे भी दो वेक्टर्स क्या होते हैं, एंटर होते हैं और उसी के साथ ये दो वेक्टर क्या हो जाते हैं, एग्जिट हो जाते हैं। तो यहाँ के केस में और इस केस में, दोनों केस में आपको जितना एंट्रेंस मिलता है उतना ही क्या मिलता है, एग्जिट मिलता है। मतलब कि यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा वेक्टर या फिर एक्स्ट्रा फ्लो ऑफ वाटर, क्योंकि हमने इसे रिवर कंसीडर किया था ना, तो ये जो रिवर का एक्स्ट्रा फ्लो है वो यहाँ पे कोई भी पॉइंट के पास ना ही रिस्टोर होता है और ना ही यहाँ से क्या होता है, डेवलप होता है। कोई भी कंडीशन यहाँ पे चेंज नहीं होती है, जितना एंट्रेंस उतना ही एग्जिट। तो उसका डाइवर्जेंस क्या बन के आता है, उसका डाइवर्जेंस बन के आता है जीरो। तो यहाँ पे ये जो आपको फील्ड दिया गया है उस फील्ड का फंक्शन क्या है, फंक्शन है f of x y is equals to one time i caret. और ये जो आपका फील्ड है वो फील्ड पूरी की पूरी इस एरिया में क्या है, यूनिफॉर्म है, क्योंकि ये फील्ड यहाँ पे चेंज नहीं होता है। कोई भी पॉइंट कंसीडर कीजिए, कोई भी लोकेशन कंसीडर कीजिए, उस लोकेशन के पास उसका ये जो वेक्टर है उस वेक्टर की डायरेक्शन, उसका मैग्नीट्यूड, वो सभी क्या आएगा, सेम आएगा। और जैसे ही हमने एक स्पेसिफिक पॉइंट कंसीडर किया और उसका एक बाउंडेड एरिया चेक किया, जैसे कि इस तरह से, तो यहाँ पे एंटर होने वाला फ्लो और एग्जिट होने वाला फ्लो, वो सभी फ्लो कैसे है, सेम है। चाहे फिर वो आप यहाँ पे चेक कीजिए, यहाँ पे चेक कीजिए या फिर यहाँ पे चेक कीजिए, सभी केस में एंटर होने वाले वेक्टर और बाहर निकलने वाले वेक्टर कैसे है, सेम है, जिसके कारण यहाँ पे कोई भी फ्लो ना ही जनरेट होता है और ना ही कोई भी फ्लो यहाँ पे रिस्टोर होता है। तो इसके कारण इसका डाइवर्जेंस क्या निकल के आता है, डाइवर्जेंस निकल के आता है जीरो। तो ये एग्जाम्पल था एक यूनिफॉर्म फील्ड के बारे में जिसका डाइवर्जेंस हमें क्या मिला, जीरो मिला। तो आगे हमें क्या देखना है कि अगर आपका फील्ड चेंज हो तो मतलब कि जिस तरह से यहाँ पे आपको ये जो फील्ड मिल रहा है वो फील्ड यूनिफॉर्म है, लेकिन अगर आपका फील्ड यूनिफॉर्म ना हो तो उसका डाइवर्जेंस किस तरह से मिल सकता है, या फिर उस वेक्टर फील्ड का फंक्शन क्या हो सकता है। हमें आगे की स्लाइड में इसी एग्जाम्पल को देखना है।